हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Veer 8th class math में। हम सेकंड चैप्टर को कर रहे थे और सेकंड चैप्टर में है exercise 2.4 and this one is first question. Read out कीजिए क्वेश्चन को। Amina thinks of a number, Amina ने कोई एक नंबर सोचा है and subtract five by two from it, और उसमें से क्या सब्ट्रैक्ट किया, फाइव बाई टू को सब्ट्रैक्ट किया। She multiply the result by eight, उस रिजल्ट को किससे मल्टीप्लाई कर लिया है, उस जो भी फाइव बाई टू को सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो भी रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट को एट से मल्टीप्लाई कर लिया है। द रिजल्ट नाउ ऑब्टेन्ड, अब बाद में जो ऑब्टेन्ड हुआ है रिजल्ट वो क्या बताया है, थ्री टाइम्स। कितने टाइम्स बताया, three times the same number, जो नंबर उसने सोचा उसका थ्री टाइम्स आ जाएगा। तो फिर कहता है कि व्हाट इज द नंबर, वो नंबर क्या है। तो सबसे पहले हम कहां से स्टार्ट करेंगे, let the number, let the number that, that जो किसने सोचा था, अमीना, क्या नाम है, अमीना थिंक्स, जो नंबर अमीना ने सोचा है उसको क्या कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं, और नंबर क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक्स। अब क्या कहा गया है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन की स्टेटमेंट के अनुसार अब जो लिख रखा है उसको सोल्व करते चलो। इसने कहा है कि she subtract five by two from it, उस नंबर में से क्या सब्ट्रैक्ट कर दिया, फाइव बाई टू सब्ट्रैक्ट कर दिया। क्या कर दिया, फाइव बाई टू सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब कहती है कि जो भी यहां से रिजल्ट आएगा इसको सोल्व करने पर जो भी यहां से रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट को किससे मल्टीप्लाई किया, उस रिजल्ट को मल्टीप्लाई किया एट से। किससे मल्टीप्लाई किया, एट से। क्लियर हो गया। अगर उस साइड स्पेस कम है तो इस साइड लिख लीजिए, किससे मल्टीप्लाई किया, एट से। एंड फाइनली सी ऑब्टेन्ड, जो अब उसे ऑब्टेन्ड होगा वो कह रहा है कि थ्री टाइम्स होगा। किसका, थ्री टाइम्स होगा the same number, the same number she thought, जो उसने सोचा था। सोचा क्या था, एक्स सोचा था, और उसका कितने टाइम्स होगा, थ्री टाइम्स होगा। कितने टाइम्स होगा, थ्री टाइम्स हो गया। ये होगी इसकी इक्वेशन। अब इस इक्वेशन को सोल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। सबसे पहले एट की मल्टीप्लाई करेंगे एक्स से, फिर किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव बाई टू से। किससे, फाइव बाई टू से। तो हम लिखेंगे एट की मल्टीप्लाई सबसे पहले किससे हो गई, एक्स से हो गई, बीच में किसका साइन, माइनस का। फिर एट की मल्टीप्लाई किससे होगी, फाइव बाई टू से, फाइव बाई टू से, इज इक्वल टू क्या है, इज इक्वल टू है थ्री एक्स। बोलो क्लियर है, समझ में आ गई इक्वेशन। अब इसको सोल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा। यहां से कितना आया, एट एक्स है ना, बीच में माइनस का साइन, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, फोर फाइव जा फोर फाइव जा ट्वेंटी, इज इक्वल टू क्या है, थ्री एक्स। अब हमें वेरिएबल एक्स की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि जो नंबर अनिमा ने सोचा है वो क्या है, अमीना ने सोचा है वो नंबर एक्स है। तो बताइए ये थ्री एक्स यहाँ किस चीज का है, आप कहोगे गुरुजी ये थ्री एक्स तो यहाँ प्लस का है, इस साइड लेके आऊं तो किस चीज का हो जाएगा, इस साइड लाने पे पहले ऑलरेडी एट एक्स मौजूद है और प्लस का थ्री एक्स है, वो इधर जाके किस चीज का हो जाएगा, माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा। और ये जो माइनस का ट्वेंटी है वो इस साइड आके किस चीज का हो जाएगा, वो हो जाएगा प्लस का ट्वेंटी। बोलो क्लियर है। अब इसको सोल्व करेंगे, अपना आंसर आ जाएगा। कैसे, एट एक्स में से थ्री एक्स गया, कितना बचा, फाइव एक्स इज इक्वल टू क्या है, ट्वेंटी है। Then x is equal to क्या हो जाएगा, twenty by five, twenty by five, five से काटेंगे अपना आंसर आ जाएगा। फोर फाइव जा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, यानी कि फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी कि नंबर क्या आ गया एक्स, एक्स की वैल्यू क्या है फोर, यानी कि अमीना ने क्या सोचा था एक्स और एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फोर, यही अपना आंसर हो जाएगा। बोलो क्लियर है क्या? उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलेंगे इस क्लास में सेकंड क्वेश्चन के साथ।